Hello and welcome back. Market में आज हमने एक पॉजिटिव सेशन देखा है। Nifty में हमने करीब 100 पॉइंट की तेजी देखी है, जो कि 18,120 के आसपास Nifty का आज का क्लोज देखने को मिला। वही bank Nifty में हमने करीब 300 पॉइंट से ज़्यादा की बढ़त होते हुए देखी, जिसमें कि बयालीस हज़ार आठ सौ के ऊपर bank Nifty आज क्लोज होने में कामयाब हुआ है। तो नेट नेट एक अच्छा पॉजिटिव सेशन दोनों index में देखा गया। Nifty की अगर बात करें तो Nifty में पिछले कुछ दिनों से एक प्राइस क्लस्टर बना हुआ है, जो कि ऑन द लोअर साइड एक अठारह हज़ार का रेंज बनता है और ऑन द हायर साइड इसका करीब करीब अठारह हज़ार दो सौ के आसपास का रेंज बन रहा है। तो इसी दायरे में पिछले चार सेशन से Nifty कामकाज करता हुआ नजर आ रहा है। तो in the very short term अभी Nifty के लिए इमीडिएट जो सपोर्ट बनेगा वो करीब अठारह हज़ार के आसपास होगा और उसके बाद फिर नेक्स्ट सपोर्ट आएगा सत्रह आठ सौ पचास के आसपास। On the higher side Nifty के लिए अभी जो रेजिस्टेंस इमीडिएटली नजर आता है वो अठारह हज़ार दो सौ के आसपास है। जैसा मैंने कहा कि पिछले चार सेशन से उसी रेंज में मार्केट है। ऑन द हायर साइड अठारह हज़ार दो सौ का एक कैप बना हुआ है। तो अठारह हज़ार दो सौ के ऊपर अगर Nifty निकलने में कामयाब होता है तो एक अच्छी एक, एक पॉजिटिव मोमेंटम इसमें डेवलप होता हुआ नजर आ सकता है। डेली चार्ट का प्राइस एक्शन प्योरली अगर हम देखें तो एक ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस Nifty को फेस हो रहा है, जिसको सरपास कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है Nifty के लिए। लेकिन जिस तरह का सेटअप बना है वो देखते हुए लग रहा है कि आने वाले कुछ सेशंस में शायद से इस रेजिस्टेंस को Nifty क्रॉस कर जाएगा, क्योंकि मल्टीपल एवरेजेस के फ्रंट पे अगर हम देखें तो five days average already thirteen days average के ऊपर निकल चुका है, जो कि एक पॉजिटिव साइन है। <coughs> तो नेट नेट एक अच्छा पॉजिटिव सेटअप इसमें नजर आ रहा है। Bank Nifty की अगर बात करें तो bank Nifty में भी पिछले कुछ दिनों से करीब 42,700 750 के आसपास एक रेजिस्टेंस बना हुआ था, तो उसको आज डिसाइसिवली bank Nifty ने सरपास कर दिया है। और उसका अभी नेक्स्ट रेजिस्टेंस जो नज़र आता है वो करीब 43,100 के आसपास नज़र आता है। तो इसके ऊपर अगर bank Nifty निकलने में कामयाब होता है तो एक अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम इसमें डेवलप हो सकता है। तो 43,100 एक इमीडिएट हर्डल होगा और उसको सरपास करने के बाद फिर 43,600 तक का एक पोटेंशियल उसमें डेवलप हो सकता है on the higher side. On the lower side bank Nifty के लिए अभी इमीडिएट जो सपोर्ट नजर आता है वो करीब बयालीस हज़ार तीन सौ, बयालीस हज़ार चार सौ इस जोन में नजर आता है, क्योंकि पिछले दो तीन सेशन से उसी रेंज में एक अच्छा सपोर्ट लेता हुआ index नजर आया है। तो पॉजिटिव अंडरटोन ज़रूर इसमें डेवलप होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि five days average thirteen days average के ऊपर निकलने में आज कामयाब हुआ है, तो एक <coughs> पॉजिटिव क्रॉस ओवर इसमें आज एवरेजेस के फ्रंट पे देखने को मिला है। और जैसा मैंने कहा कि इमीडिएट एक <coughs> जो रेजिस्टेंस इसमें आएगा वो करीब 43,100 के आसपास आएगा, तो उसके ऊपर bank Nifty क्लोज कर जाता है तो फिर एक अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम डेवलप हो सकता है। अभी बजट जैसे जैसे नज़दीक आ रहा है वैसे मार्केट में थोड़ा फ्लक्चुएशन भी बढ़ेगा, तो देखते हैं आने वाले कुछ दिनों में किस तरह के ग्लोबल क्यूज मिलेंगे। फ्लक्चुएशन तो अब एक्सपेक्टेड है कि थोड़ा बढ़ेगा index में, तो Nifty और bank Nifty दोनों में, लेकिन ओवरऑल जो टेक्निकल सेटअप है वो अच्छा पॉजिटिव नज़र आ रहा है।